Hey guys, it's Manek here और आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम naked options को कभी एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना के रखा है जहां पर हमने वो कवर किया था कि हम naked options को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर हम टाइमिंग की बात करेंगे और एग्जैक्टली हमें कभी करना चाहिए ये सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं आपके साथ एक लाइव ट्रेड का एग्जाम्पल भी बताऊंगा जो मैंने कम्युनिटी टैब पे भी शेयर किया था यूट्यूब के। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ क्विकली बता देता हूँ, ये H D F C life का ट्रेड था और यहाँ पर आपको दिख रहा है जैसे कम्युनिटी टैब पे मैंने ऑलरेडी शेयर किया था और मैंने क्या बोला था कि H D F C life is looking bullish और मैं ऑलरेडी एक पुट सेल करके रखा हूँ in H D F C life, right. But अगर आप डेली चार्ट पे देखोगे, मैंने इस दिन पे पुट सेल करके रखा था एंड यहाँ पर ऑलरेडी बहुत अच्छा प्रॉफिट मुझे देखने को मिल रहा था। बट नेक्स्ट डे कुछ तो I guess news आया था एंड आपको दिख रहा है ऑलमोस्ट थ्री टू फोर परसेंट का एक गैप डाउन हमें देखने को मिला। सो यहाँ पर मेरा जो भी प्रॉफिट था वो सारा लॉस में आ गया सिंपली because एक काफ़ी बड़ा गैप डाउन हो गया था। और जैसे आपको पता है गाइज, पुट्स काफ़ी जल्दी स्पाइक हो जाते हैं और यहाँ पर एग्जैक्टली वही हुआ एंड अच्छा खासा पुट स्पाइक हो गया। मेरा पूरा प्रॉफिट तो वैनिश हो ही गया, इनफैक्ट लॉस में आ गया था मैं। So that is fine, but मैंने इसको एग्जैक्टली एडजस्ट कैसे किया और कभी किया इसके बारे में ये डिस्कशन हम करेंगे। सो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ बता देता हूँ कि मैंने कौन सा पुट पहले तो सेल किया था। यहाँ पर गाइज मैंने एग्जैक्टली कभी पोजीशन लिया, पहले तो मैं आपको वो बताता हूँ। सो यहाँ पर एग्जैक्टली जब भी इस पॉइंट का ब्रेकआउट आ रहा था आवरली चार्ट पे, आपको पता है मैं आवरली चार्ट पे ट्रेड करता हूँ। सो डायरेक्टली चले जाते हैं आवरली चार्ट पे एंड आपको दिख रहा है ये काफ़ी अच्छा गुड वॉल्यूम एंड एक अच्छा खासा बिग कैंडल का ब्रेकआउट था। सो 731 के ऊपर जैसे ही हमें एक आवरली कैंडल का क्लोज मिला, I went short on puts और मैंने कौन सा पुट ऑप्शन सेल किया, आप सभी को पता है मैं पीवट पॉइंट्स काफ़ी प्रेफर करता हूँ, तो मैंने नियरेस्ट पीवट पॉइंट का ऑप्शन चुना था। आपको यहाँ पर दिख रहा है ये एक पीवट पॉइंट है, राइट, और 50 EMA के ऊपर भी है प्राइस। आप सभी को पता है ये मेरा फेवरेट स्ट्रैटेजी है। अगर 50 EMA के ऊपर चल रहा है प्राइस और 50 EMA slope भी अपवर्ड्स कर रहा है, उसका बेसिकली मतलब ये है कि स्टॉक अच्छा खासा बुलिश है। सो ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने पुट सेल कर दिया। एंड अगेन ये पीवट पॉइंट था, इसलिए मैंने 710 का पुट ऑप्शन सेल करके रख दिया था। एग्जैक्टली फिर क्या हुआ, बहुत अच्छा फॉलो थ्रू हमें देखने को मिला, बट यहाँ पर अगेन वापस से मार्केट सेम लेवल पे तो आ ही गया, बट एक बड़े गैप डाउन के वजह से काफ़ी एक स्पाइक भी आ गया था पुट में और सारा प्रॉफिट वैनिश हो गया था। सो मैंने एग्जैक्टली क्या किया, मैंने पुट ऑप्शन को बिल्कुल भी कुछ हाथ नहीं लगाया, मैंने सीधा 800 का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया because वहां पर भी प्रीमियम काफ़ी अच्छा मिल रहा था। मैंने 710 का जो पुट ऑप्शन सेल किया था वो अप्रॉक्सीमेटली five, five and half rupees में किया था एंड तुरंत जो मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया था वो अप्रॉक्सीमेटली 6 रुपीज़ का सेल किया था। ये मैंने एग्जैक्टली क्यों किया था, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया 5.55 रुपीज़ में मैंने पुट ऑप्शन तो सेल किया था और मेरा इंटेंशन ये था कि मे बी मैं एक्सपायरी तक कैरी करके रखूंगा और उसको कंप्लीटली जीरो पे एग्जिट करूंगा। बट यहाँ पर एग्जैक्टली हुआ क्या, वो 5.5 का अप्रॉक्सीमेटली पुट ऑप्शन चले गया था अराउंड 8 या 9 रुपीज़ पे। सो उसमें एक बड़ा प्रॉब्लम ये हो गया था कि काफ़ी अच्छा एम टी एम लॉस दिख रहा था and almost 70 to 80% put spike हो गया था। सो मैंने उसके लिए क्या किया, अराउंड 8 टू 9 रुपीज़ हो गया था, जैसे मैंने आपको बताया, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, काफ़ी दिन हो गए, 2-3 हफ्ते हो गए।
एंड उसके वजह से मैंने सिक्स टू सेवन रुपीज़ का कॉल ऑप्शन सेल किया, जो था 800 का call option. And for some reason call IVs काफ़ी ज़्यादा थे एंड यहाँ पर आज भी अगर आप देखोगे तो इक्वल डिस्टेंस में कॉल्स में ज़्यादा प्रीमियम है। सो हो सकता है कॉल्स के आईवीज थोड़े से ज़्यादा होंगे, इसलिए प्रीमियम कॉल साइड पे ऑन इक्वल डिस्टेंस भी ज़्यादा है। सो, इसका मैंने फ़ायदा उठाया और मैंने 800 का स्ट्राइक क्यों चुना? क्या मैंने पीवट पॉइंट के हिसाब से चुना? That was not the case, because अगर मैं पीवट पॉइंट के हिसाब से चुनता तो अप्रॉक्सीमेटली मुझे 780 का स्ट्राइक प्राइस चुनना चाहिए था, राइट? बिकॉज यहाँ पर आपको दिख रहा है अच्छा खासा गैप डाउन यहाँ से हुआ, यानी ये जो हाई बना था वो था अराउंड 776 लेवल्स पे एंड जो नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस आप बोल सकते हो 780 का होता था, बट मैंने सिंपली बैलेंस आउट करने के लिए 800 के कॉल ऑप्शन को चुना और अराउंड सिक्स टू सेवन रुपीज़ का था, जैसे मैंने आपको बताया। 800 मैंने कॉल ऑप्शन इसलिए चूज किया बिकॉज जनरली मैं इस केस में प्रेफर करूंगा कि जो ऑपोजिट साइड में एडजस्ट कर रहा हूँ, जो यहाँ पर कॉल ऑप्शन था उसका एटलीस्ट थोड़ा सा यानी 20 टू 30% वैल्यू कम होना चाहिए पुट के सीएमपी से। सिंपली बिकॉज ऐसा भी हो सकता है कि अगर मैसिव गैप डाउन आया है, जो इस केस में थ्री टू फोर परसेंट का था, उसके बाद अगर एक रिकवरी आ गई तो कॉल ज़्यादा स्पाइक हो जाएगा एंड मुझे वहां पर ट्रबल देना चालू कर देगा कॉल। सो इसलिए मैंने सोचा कि मैं 800 का अगर कॉल सेल कर रहा हूँ अराउंड सिक्स टू सेवन रुपीज़ में, तो मैं थोड़ा सा कॉल ऑप्शन सस्ता सेल कर रहा हूँ, तो अगर मीन रिवर्जन आता है और वापस से मार्केट ऊपर चले जाता है तो हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है, बिकॉज पुट ऑप्शन काफ़ी स्पाइक हो गया था और इन जनरल भी अगर मार्केट ऊपर आता है, आपने नोटिस किया होगा कि आईबीज कूल डाउन होते हैं दोनों साइड पे। सो, इसलिए मैंने चूज किया अगेन कॉल ऑप्शन और जैसे मैंने आपको बताया कॉल के आईवीज काफी हाई थे बिकॉज यहाँ पर एक बहुत बड़ा दिन था एंड फाइव टू सिक्स परसेंट का अप मूव था। सो ऑब्वियसली कॉल के आईवीज थोड़े से बड़े होंगे, काफी सारे लोगों ने कॉल ऑप्शन बाय कर दिया होगा, इसलिए काफी अच्छे प्रीमियम्स मिल रहे थे इन फार OTMs एज वेल। और यहाँ पर आपको दिख रहा है वो सिंपल स्ट्रैंगल ने इतना अच्छा प्रॉफिट दिया बिकॉज ये ऑलमोस्ट टेन डेज से साइडवेज चल रहा है एंड मैं अभी भी पोजीशन कैरी कर रहा हूँ। एंड मैंने यहाँ पर क्या किया था, इनफैक्ट मैंने येस्टरडे ही जो अराउंड थर्टीन सितंबर है, मैंने इस पॉइंट पे मैंने कॉल ऑप्शन को रोल डाउन किया एंड यहाँ पर मुझे अभी 770 का कॉल ऑप्शन मैंने सेल करके रखा है एंड 710 का ऑप्शन मेरे पास पड़ा है। सो ये अगेन स्ट्रैंगल हो गया एंड अप्रॉक्सीमेटली वो कॉस्ट पे है एंड 800 का जो कॉल ऑप्शन था उसमें मैंने अराउंड फोर टू फाइव रुपीज़ बुक किया है। सो ऑलरेडी मैं प्रॉफिट में ही हूँ एंड जो एग्जिस्टिंग स्ट्रैंगल चल रहा है वो कॉस्ट पे है। सो मैंने प्रॉफिट ऑलरेडी बुक कर लिया है एंड अगर और भी साइडवेज चले जाता है तो 770 का भी कॉल ऑप्शन मुझे प्रीमियम दे देगा एज वेल एज 710 का जो पुट ऑप्शन है उसमें भी मुझे अच्छा खासा प्रीमियम मिल जाएगा। एंड मेरा कन्विक्शन क्यों हाई था, मैंने क्यों टेन टू फिफ्टीन डेज इसको कैरी करके रखा है, बिकॉज आपको दिख रहा है एक अच्छा खासा गैप डाउन था और आपको पता होगा अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हो पहले से ही, जब भी एक मैसिव ट्रेंड आता है और एक मीन रिवर्जन आता है या एक करेक्शन आता है तो मैं एक साइडवेज मूवमेंट एक्सपेक्ट करता हूँ। आपने बैंक निफ्टी एंड निफ्टी के एनालिसिस में भी देखा होगा, मैं यही चीज़ आपको बताता हूँ, जब भी एक मैसिव ट्रेंड आता है एंड लेट्स से कि थोड़ा सा करेक्शन आ रहा है, वो एक फ्लैग पैटर्न या आप बोल सकते हो जो भी सॉर्ट ऑफ कंसोलिडेशन हमें फॉर्म करके दे देता है इन मोस्ट केसेस। आप भी ये नोटिस कर सकते हो। अगेन सेम चीज़, बड़ा सा ट्रेंड, एक साइडवेज कंसोलिडेशन या करेक्शन, तो आप देखोगे बहुत घंटों के लिए या बहुत दिनों के लिए एक साइडवेज मूव आता है, फिर जाके अगेन एक ट्रेंडिंग मूव आता है। सो मैं और थोड़े दिन कैप्चर करने की कोशिश करूंगा अगर मुझे कुछ और पॉइंट्स मिलते हैं। मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पर क्या हो जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली मैं 755 का अपसाइड पे रखूंगा and on the down side मैं अगेन ये पीवट पॉइंट को चूज करूंगा। अपसाइड पे मैंने क्यों वहां पर रखा है, बिकॉज यहाँ पर आपको दिख रहा है अच्छा खासा गैप है, तो रेजिस्टेंस यहाँ पर may be H D F C life face कर सकता है। And on the down side obviously आपको पता है पीवट पॉइंट अच्छा खासा है, सो इसलिए मैंने स्पेस दे के रखा है कि अगर और भी मार्केट यहीं पर घूमता है तो मुझे दोनों साइड से अगेन प्रीमियम्स मिल जाएंगे। So that was the intention behind keeping the trade alive for 10 to 12 days. पर कभी ना कभी हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन जरूर देखने को मिलेगा, तो मैं उस हिसाब से जल्दी एडजस्ट कर लूंगा या तो मैं प्रॉफिट को बुक कर लूंगा। सो मैं क्विकली चले जाता हूँ ऑप्स्ट्रा पे और मैं आपको बताऊंगा कि मैंने एग्जैक्टली कहाँ पर पोजीशन ली थी। सो गाइज यहाँ पर आपको दिख रहा है मैंने H D F C life का जो मेरे पोजीशंस थे उनको ऑलरेडी लोड करके रखा है एंड 700 का पुट जो मैंने आपको बताया था, सॉरी 710 का जो पुट था वो मैंने 5.55 में सेल करके रखा था एंड अभी एक अच्छे खासे प्रॉफिट में है। सेम वेज 800 का कॉल जो मैंने सेल किया था वो अप्रॉक्सीमेटली अगेन 6.3 रुपीज़ में मैंने सेल करके रखा था। मुझे एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं आते, इनफैक्ट मुझे पहले ही ऑप्स्ट्रा लोड कर देना चाहिए था, बट नेवर माइंड। सो यहाँ अगेन 710 का मैंने पुट ऑप्शन सेल किया था 5.55 में एंड ये ऑप्शन जब भी 8 टू 9 रुपीज़ हो गया था वो बड़े गैप डाउन के बाद मैंने एग्जैक्टली यही चीज़ की, यानी 800 का कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर दिया था एंड जैसे मैंने आपको बताया मैंने बुक किया अराउंड 2.75 रुपीज़ में एंड मैंने फ्रेश पोजीशन ओपन की 770 के कॉल में और यहाँ पर आपको दिख रहा है अप्रॉक्सीमेटली 700 का लॉस है पर लॉट इन दिस केस, पर यहाँ पर मैंने अप्रॉक्सीमेटली 3900 का पर लॉट प्रॉफिट बुक कर दिया है, राइट। सो ये ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो कॉस्ट पे ही है और मैं अगर कुछ और दिन इसको कैरी करूंगा तो मे बी दोनों साइड अच्छे से डीके हो जाएंगे and I will look for an exit because काफी क्लोज है एक्सपायरी एंड आपको दिख रहा है ऑलमोस्ट 10 टू 12 डेज का साइडवेज मूव हमें देखने को मिल गया है। सो ये साइडवेज मूव हमेशा के लिए बिल्कुल भी जारी नहीं होगा एंड जैसे मैंने आपको बताया मेरा trailing stop loss is in place. तो अगर किसी भी साइड एक मेजर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है मैं क्विकली या तो एडजस्ट कर लूंगा या तो मैं एग्जिट कर लूंगा। सो गाइज इस केस में मेरा trailing stop loss max cost पे होगा, तो अगर बहुत वाइल्ड मूव आ जाता है और मेरा जो ये प्रॉफिट था वो भी जीरो हो जाता है और ये जो प्रीमियम्स है दोनों तरफ से बढ़ जाते हैं या कोई भी एक साइड बहुत बढ़ जाता है तो मैं मैक्स टू मैक्स कॉस्ट पे एग्जिट कर लूंगा। सो ये आप बोल सकते हो काइंड ऑफ मेरे लिए फ्री ट्रेड है अनलेस एक बहुत बड़ा मूव गैप के थ्रू नहीं आता है तो। और अगर आपको जानना है कि naked options को हम कैसे एडजस्ट कर सकते हैं तो उस पर भी मैंने वीडियो बना के रखा है, जैसे मैंने स्टार्ट ऑफ द वीडियो में मेंशन किया एंड आपको राइट हैंड साइड पे वो वीडियो का लिंक दिख रहा होगा, आप सिर्फ टैप कर सकते हो एंड वहां पर जाके वीडियो को देख सकते हो। सो आई होप आपने कुछ नया सीखा होगा इस वीडियो से। अगर आपको वीडियो पसंद आया make sure to smash the like button below. मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।